पीटी हो या मेंस हो या फाइनल मार्कशीट हो, जेपीएससी है तो मुमकिन है। बिना विवाद के कुछ काम हो जाए तो जेपीएससी का नाम खराब नहीं हो जाएगा, ठीक है? या फिर वो मिस प्रिंटिंग की वजह से किसी का सिलेक्शन होना हो, या किसी को गलत जो उसका मतलब जो उसने फर्स्ट प्रायोरिटी की है वो छोड़ के सेकंड प्रायोरिटी देना हो, मतलब जेपीएससी को विवाद करना ही करना है, तभी जेपीएससी को मजा आता है। जब तक स्टूडेंट्स परेशान ना हो जाएं, उथल पुथल ना हो जाए, उनकी रातों की नींद ना उड़ जाए, खाना पीना ना छूट जाए, तब तक जेपीएससी को मजा आता ही नहीं है। तो दोस्तों, हमेशा की तरह तीन दिन पहले जब जेपीएससी ने अपना मार्क्स जारी किया तो वही हुआ जिसकी हम सबको उम्मीद थी। सबसे पहला मिस्टेक तो ये रहा कि एडवर्टीजमेंट में एक जगह आपने लिखा है कि जो क्षेत्रीय भाषा के स्टूडेंट्स हैं, जो हिंदी भाषाई स्टूडेंट्स हैं, उनको उनके साथ भेदभाव ना हो, इसलिए जो है हम इंग्लिश का मार्क्स ऐड नहीं करेंगे और पेपर वन को जो है क्वालिफाइंग इन नेचर रखेंगे। और लास्ट पेज पे आपने लिखा तो है कि टोटल मार्क्स 1150, लेकिन आपने क्लियर नहीं किया है। और कहीं भी ऐसा नहीं होता, चाहे बिहार हो, एमपी हो, यूपी हो या फिर यूपीएससी हो, कहीं भी ऐसा नहीं होता। खुद जेपीएससी ने जो पहले पांच JPSC के एग्जाम करवाए हैं, वहां कभी भी हिंदी इंग्लिश का मार्क्स ऐड नहीं किया गया है। पहली गलती ये। दूसरी गलती, पूरा देश कहता है कि जी हिंदी को बढ़ावा दीजिए, लेकिन अपना प्यारा परफेक्ट JPSC कहता है कि नहीं, हिंदी लेना गुनाह है। तीन दिनों में ऐसे ऐसे स्टूडेंट से बात हुई जिन्होंने हिंदी माध्यम से यूपीएससी का मेंस क्लियर करके इंटरव्यू दिया है और उनको JPSC ने कितना मार्क्स दिया है, 20 नंबर, 25 नंबर, 30 नंबर। और ऐसे भी स्टूडेंट्स मिले जिनका साइंस, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स में 110 प्लस रहा है और उनको भी 15 नंबर, 20 नंबर, 40 नंबर ऐसे दिया गया है हिंदी में। तो दोस्तों, आप खुद सोचिए कि जिसने साइंस और इकोनॉमिक्स जैसे टफ पेपर में 110 प्लस स्कोर किया है, क्या उसका आईक्यू इतना कम होगा कि उसको 20 नंबर, 25 नंबर आएगा हिंदी में? अगर आपको ऐसा ही करना था भेदभाव, तो आप शुरू में ही लिख देते हैं कि जिसको भी JPSC का एग्जाम देना है उसको यहाँ की रीजनल लैंग्वेज खोरठा, नागपुरी, संथाली, मुंडारी एक्सेट्रा जो है आना जरूरी है। अगर आप हिंदी या इंग्लिश लेंगे तो आपका फेल होना जरूरी है, ठीक है। शुरू में मेंशन कर देते हैं तो लोग परेशान भी नहीं होते और वो जो है खोरठा नागपुरी कोई भाषा सीखते। अब तो टाइम भी बहुत कम है, सेवन टू नाइन JPSC में एग्जाम भी फटाफट होगा। भले पीटी का एग्जाम अगस्त में हो, लेकिन जो मेंस है वो तो दिसंबर तक हो ही जाएगा। तो अब आदमी जीएस की पढ़ाई करे कि अपना जो है लैंग्वेज पेपर चेंज करे।
और तीसरी बात, ऐसा भी सामने आ रहा है कि इंटरव्यू में जिसने 600 प्लस मेंस में स्कोर किया है उसको आपने इंटरव्यू में 40 नंबर दिया है। अजीब नहीं लगता है? ये भी बात है कि जिसका जो सब्जेक्ट स्ट्रांग है, एक दोस्त ने कॉल किया था कि यार मेरा इकोनॉमिक्स बहुत स्ट्रांग है, मैंने इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज का एग्जाम भी दिया है और मेरे 20 में से 16 ऑब्जेक्टिव सही थे इकोनॉमिक्स पेपर में, उसके बावजूद मुझे जो है इकोनॉमिक्स पेपर में 71 मार्क्स दिया गया है। कुछ ऐसी बातें और भी स्टूडेंट्स ने कही, किसी का हिस्ट्री ज्योग्राफी स्ट्रांग है तो उसको 55 नंबर दिया गया है। समझ ही नहीं आता। जब भी, जब भी अपना JPSC का नाम अच्छा होने वाला रहता है, कुछ ना कुछ ऐसा कांड कर देता है JPSC ना कि बस विश्वास ही चला जाता है उस पे से। हर जगह जो है स्टेट पीसीएस का बहुत इज्जत है, लेकिन JPSC का देखिए शर्म आती है, बहुत शर्म आती है। तो JPSC आपसे यही अनुरोध है कि जो भी मिस्टेक्स आपने की है प्लीज उसको सुधारिए। हम स्टूडेंट्स के करियर के साथ मत खिलवाड़ कीजिए और जो है अपनी पॉलिसीज ठीक ढंग से बनाइए, ताकि रिजर्वेशन को लेके, लैंग्वेज को लेके, या फिर जो इंटरव्यू और जो डिफरेंट, अ, सब्जेक्ट्स हैं उसमें जो है उल्टा पुल्टा जो मार्किंग हुई है वैसा ना हो। हम लोग चाहते हैं, यहाँ के जो यूथ हैं वो चाहते हैं कि वो झारखंड में ही रहें, अपने स्टेट में जो है सर्विस प्रोवाइड करें, अपने लोगों के लिए कुछ करें। तो आप प्लीज़ जो है अपने जो भी लक्यूने हैं उसको ठीक कीजिए और स्टूडेंट्स को मौका दीजिए। चलिए, ऑल द बेस्ट एंड जय हिंद।